नमस्कार, पर्सो एक बहुत बड़ा डीजन लिया गया, वो डीजन क्या है कि OVC और EWS का रिजर्वेशन और अल इंडिया कोटे हुए, तो सबसे कहली बात तो यह है कि काफी लोगों को समझे नहीं आदा कि यह क्या हुआ, तो कुई कली मैं बताता हूँ कि इसकी पिष्ट क्या है, तो देखें, इंडिया आमेन में बार पर कहता हूँ, MBBS है बहुत ही कोटेग कोर्स है, बहुत ही एस्पिरेशनल कोर्स है, एक मात्र कोर्स ऐसा है, जिसकी सीटें लिमिटेड है, और बच्चे बहुत साथ है, बाकि सब कोर्स में तो, जो मर्जी कोर्स का सकते हो, अ इसकी सब्सक्राइब करते हैं, इस रूल का क्या इंपक्त है, और पूरी मेडिया कह रही है कि OBC ले आए, मोदीजी ले आए, लेकिन कोई यह नहीं कह रहे है, यह जो पंदरा सो सीटें OBC के लिए और तक्रीमन पांसो सीटें EWS के लिए आ गई है, तो इसकी इसकी जेव से निकलके आई है, जी हाँ, तो यह निकला है जर्नल कैटर्गरी की जेव से, तो सबसे पर लुआ को यह बतातूं कि जर्नल कैटर्गरी के पास अब 50 भी नहीं, 40% सीटे रह गई है, हर 100 सीट में 27% OBC, 15% SC, 37% ST, कुछ 49% हो जाता है, उसमें 10% EWS, 59, तो 100 में से जर्नल कैटर्गरी के पास वैसे भी 40 सीटे होती है, लेकिन फिरहाल MVPS में क्या चल रहा था, तो तरह के सरकारी कोलेज होते हैं, फिर से हमें मानूम है, वो जिदें सेंट्रल गवर्टमेंट चलाती है, जो कि AIMS हो गए, PHU, AMU, ZIPMAR, तक्रीबर इनकी सीटे 2000 हो गई, और बाकी 40,000 सीटे हैं, जो कि स्टेट लेवल की कॉलेजिस होते हैं, जै उसमें मौला नाजार लेजी हार्डिंग हो दिली के, या सवाई मान सिंग जैपूर का हो, या के इंग जॉइज मेडिकल कॉलेज, जो कस्तुरुपा कान्दी मेडिकल कॉलेज रखनाउं का हो, शाह मौलेज मेडिकल कॉलेज, या सब हुआ स्टेट गबर्बेर्मन में किंते हैं, इनके अंदर भी सेम डिजर्वेशन चलती हैं, लेकिन इन सभी सीटो में से 15% सीटे और इंडिया कोटे ले निकाली जाती हैं, तो समझे। 40,000 सीटों में से 6,000 सीटे और इंडिया कोटे में 34,000 सीटे बच्ची जिनमें वो रिजर्वेशन लाग होती थी तो उन 34,000 में जनल कैटेगरी के पास 40% के साफ से रफली 4,000 सीटे आती थी लेकिन इन 6,000 सीटों में चुकि कोई कोटा नहीं था जब आया था ना 25 साल पहले तो तो कोई रिजर्वी चल नहीं थी तो सारे के सार सीटे सिर्फ मेरिट में अवेलेबल थी फिर 2007 में SCST के लिए आ गया था तो 25 सीटे कम हो गई फिर भी सारे 4,000 सीटे सब के लिए बची थी इनी सीटों में अब OVC और EWS कोटा आ गया है तो यह सारे 4,000 सीटे जो सब के लिए थी उनमें और 2000 सीटे कम हो गई है और जर्णल क OVC को देदे के लिए तो OVC और EWS के सीटे बड़ी है लेकिन उसी समय जर्ल कैटेगरी की 2000 सीटे और कम हो गई है तो एक ओमराल जो मैं कहता था कि जर्ल कैटेगरी के बच्चों के बास 14,000 सारे 4,000 सारे 18,000 सीटे होती थी लेने के लिए उसमें सब 2,000 और कम हो गई हो 16,500 जर्ल कैटेगरी के बच्चों को और मेहनत करने पड़ेगी और परियास करने पड़ेंगे सीटे आपके लिए और कम हो गई है तो फिर काफी बच्चे जर्ल कैटेगरी के रही जाएंगे जो ठाराजार पानसो दोजार बीस तक सीटे थी वो इस साल 16,500 लेगी तो यह सही मा हम दोनों के स्पेशलिस्ट हैं मैं हमेशा कहता हूँ अगर अफोर कर सते हैं तो अधिया परिये नहीं कर सकते तो बहुत अच्छे कॉलिज बहार भी है अफकोर्स लेंविज इशू रहता ही है अधर देन नेपान और फिलिपीन्स तो इसलिए लोग कोशिश करते हैं इंड सब्सक्राइब कर दो कॉंटेक्ट वर नियर्स ब्रांच और दू कॉंटेक्ट अवर और अलिया हल्प्लान नंबर 96433-62320 वर अनी कांड फेल्प, MPPS अडिमिशन से रिडिए धन्य बात